सो, सुबह होती है और मैं स्पॉन हो जाता हूँ अपने वर्ल्ड में अपने दोस्त के साथ। सबसे पहले मैं स्पॉन होते ही बकरियों को मारना शुरू कर देता हूँ क्योंकि भाई खाना चाहिए। हम लोग स्पॉन हुए थे स्नो विलेज में। फेंस को तोड़ के मैं अंदर चला जाता हूँ और खाना ले लेता हूँ। उसके बाद मैं आजू बाजू देखता हूँ तो वुड के घर रहते सो या लूट तो करना ज़रूरी है। फिर यहाँ पर मुझे एक बेड मिलता है ब्लू कलर का तो मैं उसे ले लेता हूँ विलेजर को मारकर। मतलब पूरी तरीके से मारता नहीं और उसका घर तोड़ के मैं अपने टूल्स बनाने के लिए सामान ले लेता हूँ। उसके थोड़ी देर बाद मैं टूल्स बनाने के बाद मैं चला जाता हूँ माइनिंग पे, स्टोन माइनिंग पे। ऑब्वियसली स्टोन का टूल्स मेन है, तो मैं थोड़े स्टोन इकट्ठे कर लेता हूँ और क्राफ्टिंग टेबल में स्टोन की कुछ पिकैक्स और एक स्वॉर्ड बना लेता हूँ। एक्स वैसे भी मैंने बना रखी थी। गलती से वुडन स्वॉर्ड से मार मारने के लिए मैं जाता हूँ आयरन गोलम को, पर वो मुझे मारता है और मेरा दोस्त आकर उसे मारना शुरू करता है। मैं अपने सामान तब तक उठा लेता हूँ और उसकी हेल्प करने चला जाता हूँ। हम लोग आयरन गोलम को पूरी तरीके से ख़त्म कर देते हैं और मैं आयरन चुरा लेता हूँ। उसके बाद हम सोचते कि माइनिंग को जाना है, पर हमारे पास कोल नहीं रहता टॉर्च बनाने के लिए, इसलिए हम विलेजर्स के टॉर्च और लैंटर्न्स चुरा लेते हैं बिकॉज़ ऑफ माइनिंग पर्पस। ठीक है, हम लोग चोर नहीं है, पर हाँ माइनिंग पर्पस के लिए चुराना पड़ता है। ऐसे ही एक घर में तो मैं चोरी कर लेता हूँ, तब तक मेरा दोस्त बाकी के घरों में भी चोरी कर ही लेता है। यहाँ से बाहर आता तो देखता कि ये विलेजर स्नो में सोया है। मतलब भाई ग्लिच देखो। मैं उसे उठा देता हूँ और मैं बोलता कि भाई क्या, इसके पास आयरन के बूट से वो चार एमरल्ड्स के बदले, पर मेरे पास एमरल्ड नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा अंदर जाता हूँ और ढूंढता हूँ कुछ पर नहीं मिलता। यहाँ पर एक बेड दिखता है तो मैं इस विलेजर को उठाकर मैं खुद सो जाता हूँ। थोड़ी देर बाद सुबह होने होते ही मैं फ़ार्मिंग में लग जाता हूँ क्योंकि हमें खाने की सख्त ज़रूरत थी और खाने के लिए काफ़ी कम चीज़ें थी, काफ़ी कम मतलब काफ़ी कम। मैं एक बोन मिल बनाने की कोशिश करता हूँ, मैं भूल जाता हूँ कि फ्लेश से नहीं होता। उसके बाद मैं ब्रेड से बोन मिल बना लेता हूँ आखिर में, और वो आ नहीं रहा था रहा था पर अचानक से आ जाता है। उसके बाद बोन मिल लेता हूँ और एक गाजर को फटाफट से ग्रो कर लेता हूँ और गाजर उठा लेता हूँ। उसके बाद हम जाते हैं माइनिंग पे। मुझे लगा कि ये काफ़ी बड़ी केव है, पर ये तो एक छोटी सी गुफा रहती है, लाइक पैसा बर्बाद टाइप मीम याद आ जाती है मुझे।
उसके बाद हम लोग अलग जगह पे माइनिंग करने जाते हैं और मुझे वहाँ पर काफ़ी सारा कोल मिलता है तो मैं पहले कोल माइन कर लेता हूँ, क्योंकि कोल काफ़ी मेन है हमारे सीरीज़ में तो। मतलब मैं कोल का घर वीर तो नहीं बनाने वाला, बड़ा कोल मेन तो रहता है, हर एक चीज़ में लगता है कोल। तो वहाँ पर काफ़ी सारे कोल्स रहते हैं, मैं उसे माइन करते ही जाता हूँ और मेरा दोस्त भी आता है माइनिंग पे। हम दोनों फिर मिलकर माइन करते कोल। ज़्यादा कुछ होता नहीं हमें, बढ़िया। कोल के कारण काफ़ी बड़ा यूनिक सपोर्ट बन जाता है हमें। अगर यहाँ पर मैं एक ब्लॉक लगा देता हूँ जिससे कि स्टेप्स बन जाए and we start mining from here. ज़्यादा करके दिन हमारा माइनिंग पे ही चला जाता है क्योंकि हमारे पास आयरन की काफ़ी कम चीज़ें रहती हैं। ऐसा नहीं कि चीज़ें नहीं रहती बट काफ़ी कम रहती हैं। माइनिंग काफ़ी मेन है हमारे लिए। इस सीरीज़ में ज़्यादा करके मैं माइनिंग ही करता हूँ क्योंकि माइनिंग से ही तो डायमंड वायमंड मिलेंगे। हम्म। यहाँ पर मैं टॉर्च लगा देता हूँ और ऐसे करते करते काफ़ी सारी माइनिंग कर लेते हैं हम, इस आशा में कि कुछ मिल जाए। पर मेरे तभी पिकैक्स टूट जाते हैं and I use wooden pickaxe. नहीं ब्रो, क्या कर रहे हो? सो मैं ऊपर जाता हूँ और वुडन पिकैक्स के अलावा कुछ और ढूँढने की कोशिश करता हूँ। तभी मैं देखता हूँ मेरा दोस्त यहाँ पर माइनिंग कर रहा रहता है। सो दोस्त के ऊपर ढाबा नहीं बोला तो क्या कहा, पर मैं उसके पास आयरन मिल जाता है, उसे आयरन मिलता है पर मुझे नहीं मिलता। फिर मैं ऊपर चला जाता हूँ फॉर माइनिंग सम मोर और तभी मैं देखता हूँ कि वो ऊपर से गिर जाता है भाई। मैं नीचे जाता हूँ, देखता हूँ तो एक आय, दो आयरन है और इतना गहरा खड्डा रहता है यहाँ पर। I mean एक केव ही बोलो, केव बोलते हैं ना I guess so, हाँ केव रहता है। सो मैं वापस से ऊपर जाता हूँ, मेरा दोस्त तब तक नीचे आ रहा रहता है उसकी चीज़ें लेने के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली भाई हम लोग अभी अभी स्पॉन हुए रहते तो हमारे पास ज़्यादा कुछ चीज़ तो रहती नहीं। सो ये मैं धीरे धीरे करके ऊपर जाता हूँ। I don't know, मेरा फ़ोन थोड़ा तो लैग कर ही रहा था क्योंकि काफ़ी बड़ा रिकॉर्ड है, रिकॉर्ड था ये, वीडियो रिकॉर्डिंग था। उसके बाद मैं स्टोन स्टोन टूल्स बनाने के लिए पहले मैं लकड़ी को ठीक लकड़ी बनाता हूँ और अपना पिकैक्स बना के नीचे आ जाता हूँ। पहले मैं कुछ खा लेता हूँ क्योंकि मेरा हंगर बार कम हो रहा था। एंड I मैं सीधा चला जाता हूँ माइनिंग पे, मतलब आयरन के लिए। भाई दो इंगट है, दो क्यू, दो इंगट भी काफ़ी बड़े चीज़ है मेरे लिए। सो या मैं पहले ये इंगट्स को चुरा लेता हूँ, यहाँ पर स्लाइम दिखते तो मैं उसे मार, मारता नहीं, मुझे लगा कि कुछ नहीं होगा। उसके बाद मैं देखता हूँ नीचे मेरे दोस्त को काफ़ी बड़ा आयरन और मेरा पैर सटक के गिर गया। ऐसा ही होता है। फिर मैं कैसे वैसे करके हर एक स्टोन को हाथ से तोड़कर नीचे आता हूँ और तभी स्लाइम ढाबा बोल देते हैं हम पर। कैसे वैसे करके मैं इनको भी निपटा ही लेता हूँ काफ़ी ज़्यादा।